नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से PET POOJA RECIPES की अपनी रसोई में और मैं हूँ पूजा। इस वीडियो में आज हम बनाएंगे बिना tandoor के पैन में tandoori चिकन। जी हाँ, अरोमा बिल्कुल वैसा ही होगा, टेस्ट बिल्कुल वैसा ही होगा, उसके ऊपर जो क्रस्ट होता है वो भी बिल्कुल वैसा ही होगा, पर हम उसे बनाएंगे पैन में। तो बस देर किस बात की, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आप नए आए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कोई क्वेरी है तो कमेंट करें और अच्छा खाना वो हम एंड में बोलेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
tandoori चिकन बनाने के लिए हम दोनों तरह का चिकन ले रहे हैं। आधा किलो हम ले रहे हैं बोनलेस चिकन और छः मैंने यहाँ ली हैं ड्रम स्टिक या लेग पीस। इनको बहते पानी में अच्छे से सबसे पहले धो के साफ़ कर लें। उसके बाद ये जो ड्रम स्टिक्स हैं उस पर हमें कट लगा लेना है। तो चाकू को हल्का सा टेढ़ा करके हम इस पर कट लगाएंगे। लगभग 45 डिग्री के एंगल पे आप रफली चाकू को हल्का सा टेढ़ा करके सारे ड्रम स्टिक्स पे दो से तीन कट्स अच्छे से लगा लीजिए। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि जब हम चाकू को टेढ़ा करके कट लगाते हैं तो सरफेस एरिया बढ़ जाता है और हम जो मैरिनेशन लगाएंगे वो अंदर तक ज़्यादा से ज़्यादा सरफेस पे लगेगा और बेहतर स्वाद देगा। तो इसी तरह से हम सारे ड्रम स्टिक्स में कट बना लेंगे। अब इस सारे चिकन को हम एक बोल में ले लेंगे और पहले मैरिनेशन के लिए इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस। यहाँ हम दो तरह के मैरिनेशन करेंगे क्योंकि चिकन का अपना खुद का कोई ख़ास फ्लेवर होता नहीं है। इसमें हम जो मसाले, जो खटाई डालेंगे उसी से इसका स्वाद जो है वो बेहतर बनेगा। तो सबसे पहले हम नींबू डाल लेते हैं इसमें। पहले मैरिनेशन के लिए एक पूरा नींबू हम इसमें स्क्वीज़ कर देंगे। तो ये यहाँ नींबू इस तरह से मैंने निचोड़ दिया है और नींबू के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। तो तीन चौथाई चम्मच मैं इसमें अभी पहले मैरिनेशन में नमक डाल रही हूँ। ध्यान रखें दूसरे मैरिनेशन में भी नमक जाएगा। और तीन चौथाई चम्मच हमें इसमें लाल मिर्च डालनी है। पहला मैरिनेशन स्पाइसी बनाएंगे तो तीन चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाल दी है। आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच ही इसमें जाएगा पिसा हुआ धनिया पाउडर। अब इसमें डाल लेते हैं चिकन मसाला। तो एक पाउच तकरीबन डेढ़ चम्मच ये चिकन मसाला एक पाउच में आता है। तो चिकन मसाला भी हमने इसमें डाल दिया है। इसके बाद डालेंगे एक चम्मच अदरक का पेस्ट। अगर ये मार्केट वाला पेस्ट नहीं है तो आप कुंडी डंडे में अदरक को थोड़ा सा कूट लीजिए और इसी के साथ एक चम्मच लहसुन का पेस्ट भी डाल लेते हैं। और पहले मैरिनेशन की सारी सामग्री डालने के बाद अब हमें इसको अच्छे से सारे चिकन में मिक्स कर देना है। और ये काम चम्मच या स्पैचुला से नहीं होगा, आपको हाथ से ही करना पड़ेगा। तो इस तरह से सारे चिकन को ऊपर नीचे करते हुए हमें मसाले और खटाई को हर एक पीस पे लगा देना है। और ये जो ड्रम स्टिक्स पे हमने कट्स लगाए थे उनमें स्पेशली आपको अच्छे से मैरिनेशन भरना है।
जिससे कि अच्छे से खटाई, नमक और जो सारे फ्लेवर हैं वो ड्रम स्टिक्स में अंदर तक चले जाएं। तो इस तरह से हाथों की सहायता से हमें मैरिनेशन को इस पर बढ़िया लगा देना है और कम से कम आधे घंटे के लिए ये पहला मैरिनेशन इसमें इसी तरह से छोड़ देना है। और जब तक चिकन हमारा पहले मैरिनेशन के साथ रेस्ट कर रहा है, हम यहाँ दूसरे मैरिनेशन की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए तीन चौथाई कप गाढ़े दही को मैंने चलनी में इस तरह छान लिया है, जिससे कि उसका एक्स्ट्रा पानी नीचे निकल जाए और ऊपर गाढ़ा दही बच जाए। और इसको हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे दूसरे मैरिनेशन के लिए। अब इस दही में हम एक नींबू का रस डाल देंगे। खटाई इस चिकन में बढ़िया डालनी है, एक नींबू हम पहले ही डाल चुके हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, थोड़ा कम रखेंगे क्योंकि पहले मैरिनेशन में भी नमक है। तीन चौथाई चम्मच हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच इसमें जाएगा हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर भी डाल लेते हैं। इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब डाल लेते हैं आधा चम्मच चाट मसाला, जिससे एकदम वो तंदूरी वाला चटपटा फ्लेवर इसे मिलेगा। ये मैं डाल रही हूँ सूखे हुए पुदीने का पाउडर, मिंट पाउडर। आप चाहें तो पुदीने की पत्तियां भी पीस के डाल सकते हैं ताज़ी। और आधा चम्मच डाल लेते हैं कसूरी मेथी। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। तो तेल भी हम इस मैरिनेशन में डाल लेते हैं। और अब एक बार हिला के ये जो मैरिनेशन है इसकी सारी सामग्री को मिक्स कर लेंगे। और आधा घंटा अब तक हो चुका है, तो अब मैं वो जो पहले मैरिनेशन में चिकन हमने रेस्ट करने के लिए रखा था वो ले आती हूँ और वो चिकन हम ऐड कर देंगे हमारे इस दही वाले मैरिनेशन में। अब इसको भी बिल्कुल वैसे ही जैसे पहले मैरिनेशन को हाथ से हमने अच्छे से मिक्स किया था चिकन में, तो वैसे ही लगा देंगे। चिकन के हर पीस पे लगाएं इसे, तो बढ़िया से मैरिनेशन लगा दें इसे। और अब इसको हम ढक के फ्रिज में रखेंगे कम से कम एक घंटे के लिए, जिससे कि जो मैरिनेशन के सारे मसाले, दही और नींबू की खटाई है वो अंदर तक चिकन में रच जाए। तो चलिए मैं इसको रख देती हूँ फ्रिज में सबसे पहले। और एक घंटा हो गया है तो चिकन को निकाल लिया है मैंने फ्रिज में से। और सबसे पहले इसका ढक्कन हटा के हम चेक करते हैं मैरिनेट कैसा हुआ है ये चिकन। बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया लग रहा है। तो चलिए अब तैयारी करते हैं इसे पकाने की। और क्योंकि हम इसे पका रहे हैं पैन में, तो एक नॉन स्टिक पैन मैंने चढ़ा लिया है गैस पे। और इसमें हम सबसे पहले एक चम्मच सॉल्टेड बटर डाल देंगे। बटर के हल्का सा मेल्ट होने पे एक ही चम्मच हम इसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि बटर हमारा जले नहीं, तो ऑयल और बटर को मिक्स करके इस तरह से तवे को हम बढ़िया ग्रीस कर लेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे।
तवा बढ़िया गर्म हो गया है हमारा। तो अब एक बात का ध्यान रखना है कि गैस की आंच बिल्कुल फुल कर देंगे, बिल्कुल तेज कर देंगे। और तेज़ आंच पे ये जो हमारा मैरिनेटेड चिकन है ये हमें एक एक करके पीस इसमें डाल देना है। बस इस बात का ध्यान आपको रखना है कि आंच एकदम तेज़ होनी चाहिए। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि तेज़ आंच पे चिकन के जूसेस एक बार अंदर लॉक हो जाएं, उसके बाद हम धीमी आंच पे इसे अंदर तक पका लेंगे। और जब तेज़ आंच पे एक तरफ से चिकन पक गया है तो इसे पलट के बिल्कुल फुल फ्लेम पे ही दूसरी तरफ से भी पका लेंगे, जिससे क्या होगा, दोनों तरफ चिकन में ऊपर अच्छा क्रस्ट आ जाएगा, जो इसके जूस हैं वो अंदर ही लॉक हो जाएंगे। उसके बाद हम धीमी आंच पे इसको अच्छे से पकाएंगे अंदर तक। तो एक बार पहले तेज़ आंच पे बाहर से पका लेते हैं इसे। और अब देखिए ये चिकन जो है ऊपर से बढ़िया क्रिस्पी हो गया है। मैं जब पैन हिला रही हूँ तो ये अच्छे से स्लाइड कर रहा है, इसका मतलब ऊपर की सरफेस इसकी बहुत क्रस्टी हो गई है। तो अब हम गैस को धीरे कर देंगे और चिकन को पकाएंगे अंदर से। तो अब फ्लेम हमने कर दी है बिल्कुल धीरे और धीमी आंच पे सब तरफ से पलट के हमें इसे अच्छे से सिजल होने देना है बटर में, जिससे कि सारे बटर के फ्लेवर को ये अपने अंदर तक एब्जॉर्ब करे। और इस तरह से सारी सरफेस को पलट पलट के हमें बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इस चिकन को अच्छे से पकने देना है। अब एक बार इसे दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के भी धीमी आंच पे पकाएं। और दो मिनट बाद ये देखिए चिकन हमारा बहुत बढ़िया पक गया है। एक बोनलेस चिकन को हम तोड़ के देख लेते हैं। जी हाँ, अच्छे से कट रहा है, अंदर से फ्लैश देखिए सफ़ेद हो गया है, रेड नहीं है, तो इसका मतलब चिकन बढ़िया पक गया है। तो इसको अब हम निकाल लेते हैं और ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बोल में। और इसी तरह से जो बचा हुआ मैरिनेटेड चिकन है उसे भी हमें पका लेना है। और सारा चिकन निकालने के बाद अगर पैन में थोड़ा सा मैरिनेशन लगा हुआ रह जाए तो उसको आप चम्मच से अलग कर लेना, नहीं तो वो जल जाएगा और अगला बैच भी आपका एकदम जला जला सा बनेगा। पैन को साफ करने के बाद सारे पीस रख दें और इसके ऊपर थोड़ा सा बटर और ड्रिजल करेंगे और बिल्कुल वैसे ही तेज़ आंच पे इसे भी पका लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ से अच्छे से इसकी क्रस्ट सील हो गई है। और अब हम इसे ढक के धीमी आंच पे पकाएंगे। अगर हम पहले तेज़ आंच नहीं करते और वैसे ही ढक के पका लेते तो चिकन जो है ना वो अपना पानी बाहर छोड़ देता और अपने ही पानी में बॉईल हो जाता, तो वो क्या बन जाता, सब्ज़ी बन जाती। हम जो तंदूरी टिक्के बना रहे हैं ना वो नहीं बनता, इसलिए हमने पहले तेज़ आंच में इसे पकाया। ये देखिए ये भी अच्छे से अंदर से पक गया है। तो चलिए इसे भी बोल में रख लेते हैं हम। अब क्योंकि हम तंदूरी टिक्के बना रहे हैं तो इसमें tandoor वाला फ्लेवर तो देना ही पड़ेगा, तो इसके लिए तैयार टिक्कों में एक कटोरी रख देंगे और उसके ऊपर इस तरह से एक गरम कोयला रख देंगे। अब हम इसके ऊपर डालेंगे आधा चम्मच देसी घी और ये देखिए घी डालते ही अच्छा स्मोक आना शुरू हो गया है। तो जल्दी से ढक्कन हम लगा देंगे और ये जो धुआं है ये इन टिक्कों को अच्छे से एब्जॉर्ब होने देंगे, तो वो जो tandoor वाला स्मोकी फ्लेवर होता है वो टिक्कों में आ जाएगा। अब ये कटोरी हटा देते हैं, टिक्के हमारे रेडी हैं अब।
तो चलिए इन्हें अब सर्व कर लेते हैं। तो प्लेटर में मैंने लगा लिए हैं प्याज के लच्छे। प्याज को गोल गोल काट के इस तरह से आप अनियन रिंग्स खोल लीजिए। टिक्कों के साथ बहुत अच्छी लगती है ये खाने में। तो सबसे पहले ड्रमस्टिक्स हम रख लेते हैं, साथ ही बोनलेस के भी कुछ पीस रख लेते हैं। बहुत बढ़िया और टेम्पटिंग टिक्के हमारे बन के तैयार हुए हैं। दही और नींबू की खटाई जो है वो इन टिक्कों में बहुत ही अच्छी लगी है। तो आप थोड़ा सा चाट मसाला इस पर स्प्रिंकल करेंगे हम। अब इन टिक्कों के साथ खाने के लिए बिल्कुल दो मिनट में बनने वाली एक डिप आपको बता देती हूँ। इसके लिए यहाँ मैंने गाढ़ा दही लिया है, इसको अच्छे से फेंट लें, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच मिंट पाउडर यानी कि पुदीने का पाउडर। और अगर पुदीने का सीज़न है तो ताज़ी पुदीने की पत्तियों को आप थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सी में पीस लेना और वो इस दही में मिला लेना। बहुत बढ़िया मिंट डिप इस तरह से तैयार होती है। आधा चम्मच चाट मसाला इसमें डाल लेंगे, इसीलिए मैंने कहा था दही खट्टा मत लेना। और नमक डाल लेते हैं इसमें स्वाद अनुसार, एक चुटकी डालेंगे काला नमक और आधा चम्मच इसमें जाएगा भुना पिसा ज़ीरा। तो बस ये सारी सामग्री को मिला के मिक्स कर लेते हैं और बढ़िया डिप आपकी रेडी है। अब हमने इसमें क्योंकि मिंट पाउडर यूज़ किया है तो एक ड्रॉप इसमें मैं खाने वाला ग्रीन फ़ूड कलर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, पर ये जो रोड साइड तंदूरी ढाबे वाले होते हैं ये मिंट डिप में हमेशा ग्रीन कलर डालते हैं, इसलिए मैंने डाल दिया है और ये डिप हमारी तैयार हो गई है। तो देखा आपने, tandoori tikka बनाने के लिए घर में tandoor होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। पैन में भी बिल्कुल वैसा ही चिकन टिक्का आसानी से बन जाता है। तो नेक्स्ट टाइम आप अपने किचन में जब tandoori tikka बनाएं तो ये डिप भी ज़रूर ट्राई करें। और ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो नीचे जो एक लाइक का बटन है उसे ज़रूर दबा दें। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ सोशल मीडिया में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।